नमस्ते, मैं हूं आचार्य प्रतिष्ठा। स्वागत है आपका टेस्टी ट्यूसडेज विद आचार्य प्रतिष्ठा में। आप सभी ने भारत योग को, भारत योग परिवार को इतना प्रेम दिया, आप सब भी भारत योग परिवार का ही एक हिस्सा हैं। हमने कुछ समय पहले ये टेस्टी ट्यूसडेज सीरीज शुरू की ताकि हम आप तक कुछ ऐसी हेल्दी रेसिपीज पहुंचा सकें जिनके माध्यम से आप अपने जीवन को और स्वस्थ बना सकें। और आपके बहुत सारे प्रश्न मिलते हैं और एक प्रश्न हमें लेटेस्ट मिला है, गुरुजी जब आप कहती हैं लाइट dinner करें, लाइट dinner करें, लाइट dinner करें, तो पहला प्रश्न आखिर लाइट dinner होता क्या है, कितना लाइट? और दूसरा प्रश्न ये कि जब सात बजे हमने लाइट dinner कर लिया तो रात को दस बजे सोते सोते तक तो हमको इतनी भूख लग जाती है कि हमको समझ में नहीं आता करे तो करे क्या। हमारा एक बहुत प्यारा Weight Loss Program होता है, online भी होता है, ऑफलाइन भी होता है, जिसमें योग, डाइट और माइंड थेरेपी के माध्यम से हम अपने वजन को कम करते हैं। योग और डाइट तो आपको समझ में आता है वजन कम करने के लिए, पर माइंड थेरेपी, माइंड थेरेपी इसलिए क्योंकि हमें पता है कि हमको हेल्दी डाइट लेनी है, हमें पता है हमको बहुत एक्सरसाइज करना है, बहुत नहीं मतलब इतना तो करना है कि हम वजन घटा सकें, लेकिन तभी समोसा सामने आ जाता है तो मन जो है वो कंट्रोल नहीं कर पाता और हम वो खा लेते हैं। तो माइंड थेरेपी मन को कंट्रोल करने के लिए बहुत ज़रूरी है। मिलियंस ऑफ लोगों ने विश्व भर में हमारे इस Weight Loss Program से वज़न घटाया है। आप भी इस Weight Loss Program के साथ जुड़ सकते हैं और जुड़ने के लिए जो स्क्रीन पर नंबर्स आ रहे हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक शेयर किया जा रहा है उस पर आप क्लिक करके उसकी डिटेल्स ले सकते हैं। हमारे एक Weight Loss Program में एक साधिका ने प्रश्न पूछा था कि गुरुजी Weight Loss के लिए जो आप लाइट dinner कहते हैं मतलब कितना लाइट, और उन्होंने ये भी कहा कि कुछ ऐसे आप ऑप्शंस हमसे शेयर कीजिए जैसे कि हमने पहले एक वीडियो में टेस्टी ट्यूसडेज के एपिसोड में आपके साथ शेयर किया था कि कैसे आप एक मील रिप्लेसमेंट, यानी जो हम प्रॉपर भोजन करते हैं उसकी ज़रूरत नहीं, हम एक मील रिप्लेसमेंट घर पर ही बना सकते हैं और बहुत बहुत लोगों ने उससे वज़न घटाया है, हेल्दी Weight Loss. आज के एपिसोड में एक ऐसी recipe जानते हैं जो कि वज़न घटाने में बहुत बहुत लाभकारी है। अगर हम आपसे कहें अरे तुमको शाम को खिचड़ी खानी चाहिए, तो एक माइंडसेट होता है खिचड़ी, खिचड़ी तो नहीं खा सकते। हमने ऐसे ऐसे हार्ट पेशेंट्स को भी देखा है, मतलब एक तरफ तो हार्ट की ब्लॉकेज है, स्थिति बहुत ख़राब है, लेकिन खिचड़ी नहीं खाएंगे वो बिल्कुल भी। क्यों? क्योंकि एक नाम के साथ एक जुड़ा हुआ है कि खिचड़ी नहीं हम खा सकते। तो इसको खिचड़ी मत कहिएगा, ये खिचड़ी है ही नहीं, बट ये recipe के जो मेन इंग्रेडिएंट्स है ना वो है मूंग की दाल, और मूंग की दाल के साथ साथ दूसरा मेन इंग्रेडिएंट तो इतना इतना लाभकारी है, उसके बारे में समझते हैं, पर पहले मूंग की दाल को समझ लेते हैं। जब हम मूंग की दाल की बात करते हैं तो मूंग की दाल न्यूट्रिएंट रिच फूड है, इसमें मिनरल्स, बहुत होते हैं, पोटेशियम, मैग्नीशियम, आयरन, कॉपर और इसमें फोलेट होता है, फाइबर होता है, विटामिन बी सिक्स होता है, ये बी कॉम्प्लेक्स विटामिन्स में रिच होता है। और ये जो येलो दाल है ना, ये हमारे कार्बोहाइड्रेट्स को ब्रेक डाउन करता है ग्लूकोज में और जो हमारी यूजेबल एनर्जी है जो बॉडी को चाहिए होती है उसको बनाता है। यानी फैट तो एकदम कम हो गया हमारा, एनर्जी इतनी आ गई कि फिर जो वो आपको लेट नाइट क्रेविंग्स और कुछ खाने का मन वो नहीं करता। और जो दूसरा इंग्रेडिएंट है ना, वो तो हमारा ऐसा देसी इंग्रेडिएंट है, दलिया। तो आप कहेंगे दलिया तो मीठा खाते हैं, देखो दलिया इतना लाभकारी है, उसमें भी चीनी मिला मिला के खा के ना उसके गुण भी खत्म कर देते हैं। तो ये मूंग की दाल के साथ इसका जो दो मेन इंग्रेडिएंट्स है, पहला है मूंग दाल, दूसरा है दलिया। और दलिया इतना लाभकारी है कि दलिए के तो गुण ही गुण हैं। दलिया हमारे कॉन्स्टिपेशन को प्रिवेंट करता है, ये फाइबर रिच होता है और एक एक्सेलेंट लैक्सेटिव के रूप में कार्य करता है। ये हमारे वेट लॉस के प्रोसेस को बहुत बहुत इजी बना देता है। दलिया हमारा जो मसल मास है उसको बढ़ाता है, लेकिन जो हमारे फैट्स हैं उनको कम। लोगों के लिए तो रामबाण का काम करता है दलिया। और जो एंटी इन्फ्लेमेटरी बेनिफिट्स हैं इसके वो बहुत अच्छे हैं। दलिए का नियमित सेवन और विशेष रूप से दलिए और मूंग दाल के मिक्सचर से बनने वाली ये जो recipe है, ये आप खुद भी खाइए, अपने बच्चों को भी खिलाइए। आपको तीखा पसंद है आप तीखा खाइए, आपको चटपटा पसंद है आप चटपटा खाइए, आपको बिल्कुल प्लेन सात्विक आहार पसंद है आप सात्विक रूप में बनाइए। यहाँ हम आज आपको बता रहे हैं कैसे आप इसको शाम के सात बजे के आसपास ले लीजिए। आप प्रतिदिन एक हफ्ता ऐसा कीजिए कि रोज़ शाम को सात बजे इस डाइट का, इस दलिए, दलिया और खिचड़ी, ये जो हम recipe बता रहे हैं, इसका सेवन कीजिए। सुबह नौ बजे के आसपास ब्रेकफास्ट में ये जो अगर आपने नहीं देखा मील रिप्लेसमेंट, इसका सेवन कर लीजिए। दोपहर को अपना नॉर्मल दाल चावल सब्जी रोटी जो आप खाते हैं, या तो दाल चावल या सब्जी रोटी, एक रोटी थोड़ी सी सब्जी खा लीजिए। आप बहुत आसानी से एक हफ्ते में इतना वज़न घटा सकते हैं कि आपको बिलीव भी नहीं होगा। थोड़ा सा माइल्ड वॉक कर लीजिए और जो हमने योगाभ्यास शेयर किए या फिर वो कर लीजिए, या फिर दो हज़ार से पाँच हज़ार स्टेप्स चल लीजिए। सीधा सीधा रसोई में चलते हैं, किचन नहीं, रसोई जहाँ से रस उत्पन्न होता है, और देखते हैं कि कैसे बनानी है ये अद्भुत recipe. इस recipe के लिए सबसे पहले हमने कुकर को गैस पर रख दिया। आप इसको कुकर में नहीं बनाना चाहते हैं, बहुत सारे लोग अवॉइड करते हैं कुकर, प्रेशर कुकर यूज़ करना, तो आप इसको नॉर्मल पैन में भी बना सकते हैं। प्रेशर कुकर में हार्डली टू मिनट्स में आपकी recipe तैयार हो जाती है और आपको बहुत अधिक समय भी नहीं लगता। इसमें देसी घी डालिए, गाय का देसी घी घर का बना हुआ, और जब ये घी गर्म हो जाए तो उसके अंदर थोड़ा सा जीरा डाल लीजिए। अब इसको थोड़ा जीरा को भुन जाने दीजिए। फिर अगर आप अनियन डालिए इसमें, हरी मिर्च डालिए, इनको थोड़ा सा भून लीजिए और फिर इसमें टमाटर डाल दीजिए। खूब अच्छी मात्रा में टमाटर डालिए ताकि इसमें थोड़ा खटास भी हो, टेस्टी लगे। आपको इसमें हल्का सा नमक, हल्दी, अगर आप लाल मिर्च का पाउडर थोड़ा सा डालना चाहें वो डाल लीजिए और धनिया पाउडर डाल लीजिए। और फिर इसमें हमने बहुत थोड़ा सा मूंग दाल और दलिया को अच्छे से वॉश करके वॉश कर लिया है, वो डाल दिया। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर मिक्स करने के बाद इसको मिक्स करना ज़रूरी है ताकि जो भी आपने मसाले डाले हैं, जो भी आपने चीज़ें इसमें डाली हैं, वो अच्छे से दलिया और मूंग दाल के साथ भी मिक्स हो जाए। फिर आप इसमें पानी डाल लीजिए और इसको थोड़ा सा पकने दीजिए। जब ये अच्छे से पक जाए, मतलब थोड़ा बॉयल सा हो जाए, अब हमारा की इंग्रेडिएंट जिसके वजह से ये बहुत ही अमेजिंगली टेस्टी होने वाली है, वो की इंग्रेडिएंट है नींबू। तो नींबू को इसमें ज़रूर ज़रूर डालना है। ज़्यादा बना रहे हैं तो एक पूरा नींबू डाल लीजिए, वरना आधे नींबू का रस डाल लीजिए। तब आप लिड को बंद कर दीजिए और हार्डली तीन सीटी लगवा दीजिए। बस पाँच मिनट में, तीन मिनट में तीन सीटी लग जाएगी। सीटी लगवाइए। जैसे हम बहुत देर तक दाल या कुछ बनाते हैं ना, तो सीटी लगने के बाद प्रेशर कुकर को बंद रखते हैं, वो नहीं रखना है। तीन सीटी लग जाए उतनी देर में ही कुक हो जाएगा। फिर थोड़ी सी देर में ही प्रेशर कुकर खोल लीजिए, यानी वो उबलता उबलता ही होगा। अब इसमें धनिया पत्ती डाल लीजिए। ज़्यादा थिक हो गया हो तो थोड़ा सा पानी और डाल लीजिए। थोड़ी देर इसको बॉईल कर लिया, मतलब कुक कर लिया। ये हमारी खिचड़ी तैयार है। इसके साथ आपको कुछ भी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इसको लंच में लेते हैं तो दही के साथ सेवन कर सकते हैं। dinner में ले रहे हैं तो दही की भी आवश्यकता नहीं है। और अगर आप चाहें तो सात बजे आपको कफ की प्रॉब्लम नहीं है तो दही के साथ भी इसका सेवन कर सकते हैं। ये बहुत टेस्टी, अपने आप में सफिशिएंट, अचार चटनी किसी चीज़ की आपको आवश्यकता नहीं है, इतना इतना स्वादिष्ट होता है। और आप इसे चाहें तो प्रतिदिन खा सकते हैं, इतना हेल्दी और इतना स्वादिष्ट है। अगर आप किसी और डिश का हेल्दी ऑप्शन जानना चाहते हैं तो हमें ज़रूर लिख करके भेजिए। हम आपके सुझाव, आपके कमेंट्स की प्रतीक्षा करते हैं। To watch all these videos in English you can go to Bharat Yoga English YouTube channel और हमारे सभी डिस्कोर्सेज को देखने के लिए Bharat yoga डिस्कोर्सेज चैनल पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सब खुश रहें, आनंदित रहें। सबके लिए बहुत शुभकामनाएं, शुभाशीष। इन वीडियोस को अपने प्रियजनों के साथ साझा ज़रूर करें। आइए मिलकर के एक बेहतर दुनिया बनाते हैं। हरिओम।